सुभह के नास्ते में मात्र ये दो चीजें इस तरीके से विगो कर खाईए इतना करने मात्र से आपके शरीर में अंग-अंग को बहुत ही जाता ताकत मिलेगी इसके अलावा अगर आप बहुत लंबे समय से किसी भी तरह के कमजोरी की वज़से परिशान है तो उसमें आपको ग्लो करती रहेगी जिससे आपकी उम्र का पता नहीं चलेगा आज की जानकारी अगर आपको पसंद आए तो मुझे एप्रिशेट करने के लिए आज की इस वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर्ड जरूर कीजिएगा हेलो एवरिवन वेलकम बैग मैं आपकी होस्त और दोस्त मधू एक सर्टिफाइड डाइटीशन और एक नेच्रोपैट आज मैं बात कर रही हूँ नास्ते में ऐसी दो चीज़े आड़ करने के बारे में जिनका इस्तमाल करने से शरीर को ताकत मिलती है अगर इन्हें आप देते हैं तो इससे पूरे दिन शरीर को एनर्जी मिलती है जिससे कि आप अपने काम को बहतर तरीके से कर पाते हैं सबसे पहली जो चीज़ है वो है मुंफली जिने चोटा बादाम भी कहा जाता है बादाम के कंपैरिजन में काफी सस्ती भी आती है और उतने ही फायते देत सारे पोश्टत वो होते हैं जिसके लिस्ट सामने स्क्रिन प्रापासानी से देख सकते हैं यो तो हम मुंफली को अपने बहुत सारे पकवान बनाने में व्यंजिन बनाने में इस्तमाल करते हैं लेकिन वो कौन सी मुंफली होती है जारतर रोस्टेड मुंफली हम बात कर रह खुटा है आर्ट्रीज कलीन होती है और हाट के आस्वास की जो नसे ہیں वो उनकी जो कमजोरी है वो दूर होती है और हाट हेल्दी रहता है दोसरा इसका फाइदा कि आपके हाइक कोलने का स्वज़ के संद्र करती है Pros बहुत लंबे समय से जोड़ों के दर्द की वज़ा से परिशान है तो उसमें भी भीगी हुई मुंफली खाने से आपको लाब मिलते हैं भीगी हुई मुंफली खाने से आपकी मेमोरी भी तेज होती है यानि कि यादास तेज होती है stress level कम होता है और नीन भी बहुत अच्छी आती है भीगी मुमफली सेवन करने से आपके लीवर को good fat मिलता है आप यू कह सकते हैं कि आपकी body को good fat की आवशकता है लेकिन ऐसी बहुत कम चीजे हैं जिससे हम इसको consume कर सकते हैं भीगी मुमफली बहुत सस्ते में आपको वो सारी चीजे देती है अगर मैं आपके mind की बात करूँ तो 60% हमारा brain fat से बना है और अगर उसे good fat मिल जाए तो उसके कहने ही क्या उसी तरीके से अगर आप भीगी मुमफली को लेती है तो यह आपके liver को healthy बनाती है आपके kidney को healthy बनाती है आपकी gut health को सुधारती है जोडों के दर्द को दूर करती है तिमाग को तेज करती है stress level को कम करती है और इसके अदभुत फायदे हैं तो यह सब तो मैंने आपको बता दिये इसके फायदे अब बताऊंगी इसको इस्तमाल कैसे करना है इस्तमाल करने के लिए मान लीजिए आपकी कोई भी उम्र है अगर आपकी उम्र जो है मान के चले आपके घार में बच्चा है चोटा और उसकी उम्र दस से बारा साल है तो आप उसको भी आसानी से इसको दे सकते हैं उसके जो health है वो बहुत improve होती है immune system strong होता है और उसकी physical health भी एच्छी होती है यानि कि उसका वजन भी बढ़ता है health एच्छी रहती है इसके आलावा उसका दिमाग भी बहुत थेस होता है तो अगर मैं बात करू किस तरीके से आप सकी quantity measure करेंगे तो इसकी measure करने का सर्फ एक तरीका है अप जितने बड़े उतनी बड़ी आपकी मुठी आपने अपनी हाथ को कुछ इस तरीके से मुठी भरके अपनी मुठी को ले लेना है जितनी बड़ी आपकी मुठी होगी उसके अंदर जितनी मुठी आजाती है उतनी ही आप एक बार में भिगोते वो आपके लिए एक बार के लिए एकदम पर्याप्त मत रहे तो ये छोटा बच्चा होगा तो उसके हाथ में जितनी आई ये उतनी उसके लिए अच्छी है जितने आप बड़े होंगे उतनी आई ये उतनी आपके लिए अच्छी है तो इसने मुठी बर मुफली आपने लेनी है अच्छे से पानी से धुले धुल कर रात को किसी बरतन में को भी गोगर रखते है ध्यान रखना है जो पानी है इसका इस्तमाल अगर आप करना चाहते हैं तो कम से कम 5-6 वार आपको पहले मुफली को धुलना होगा उसके बाद आप इस पानी का स्तंमुरुकूल कर सकते हैं otherwise इस पानी को भडिकार्ट कर सकते हैं इसके बाद सुभह के समय में हलका रगळ कर इसका छिलका उताले या फिर चाहिए तो ऐसे भी उसका सकते हैं आप इसे लेने के दो तरीके हैं पहला है आप इसे मिक्सी के जार में डाल करके हलका हलके राउंट्स लेकर के पीस लें, इसके चटनी सी बना लें, दूसरा है आप इसे चबा चबा कर खाएं, वैसे सबसे बहतर तरीका है कि आप इसे सुबह चबा कर खाएं, और अगर नहीं खा सकते हैं तो इसका दूद ये उससे ज्यादा प्रोटीन आपको इसमें मिलता है केल्शम मिलता है और एनरजी भी मिलती है तो यह मैंने आपको इसको कंजिम करने का तरीका बताया लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं इसके साथ एक और चीज आपको इंकुरूड करनी है जो कि शरीर को और भी लाब देती है वह है किशमिस जिसे हम कहते हैं बहुत आसानी से आपको मार्केट में मिल जाती है आपने क्या करना है दस से बारा दाने किशमिस के अच्छे से पानी से धुल कर साफ करने है और उनको रात को आदी कटोरी पानी के साथ भीगो कर रखना है अब आपने क्या करना है अगले दिन सु मुफली किड़ इस पानी को बीज़े रहे कर सकते हैं तो इसलिए डोनों को बीज़े हैं तो किमिसे पानी को आप चाहें जैसे शेक liz Babe बानी के सब्सक्रांब कर रहे हैं और स्किछेवं तो इसमें भर र्पूर मातर पोर्अ Craft आप देख सकते हैं किसमिस का इस्तमाल करने से सबसे बढ़िया फायदा आपके लीवर को मिलता है क्योंकि इसमें हेप्टो प्रोटेक्टिव तत्व पार जाते हैं यह लीवर को क्लीन करने और मजबूत बनाने के लिए बहुत फायदेमंद है इसके लावा जो लोग यह कहते हैं कि उनकी आँकों की रोशनी कमजोर हो गई है और उन्हें जो है चश्मे का नंबर उनका बढ़ता चला जा रहा है तो ऐसे में आपको किशमिस को अपनी डाइट में जरूर इंक्लूट करना चाहिए अगर किशमिस को इस तरीके से भिगो कर इस्तमाल करते हैं तो कॉंस् अगर आप इसका इस्तमाल करते हैं तो मोतसमंदी जो समस्याय है वह जड़की खत्म हो जाती है तो यह मैंने आपको इन दो इंग्रीडेंट्स के बताए है इन्हें आप साथ साथ भी ले सकते हैं और अलग-अलग भी ले सकते हैं पर अगर आप कितने समय तक लेना है तो मह यह मानिये शरीर को बहुत लाप मिलते हैं जानकारी अच्छी लगी हो तो मुझे अप्रिशेट करने के लिए आज किस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेर सरूर कीजिएगा चैने फिर मिलूगे किसी नई जानकारी के साथ तब तक अपना बेहत खयाल रखें और हस्ते मस्कुराते रहें स्टे हैल्दी, स्टे हैपी बाबाई